नमस्कार, मैं अमित कुमार Media Darbar में आपका स्वागत करता हूं। भारत समेत दुनिया भर में corona virus की रोकथाम के लिए वैक्सीन का बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है, लेकिन मात्र अटकलों के कुछ भी अभी तक साफ नहीं हो पाया है। कोई कह रहा है कि इस साल अगस्त या सितंबर तक वैक्सीन आएगी, तो कोई दावा कर रहा है कि अगले साल फरवरी तक वैक्सीन आएगी। लेकिन इन सब से परे हिंदुस्तान में कोरोना के बढ़ते कहर के बीच एक बुरी खबर सामने आई है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी कि IMA ने देश के लोगों की चिंता बढ़ा दी है। IMA के अनुसार भारत में कोरोना का community spread यानी कि कोरोना का सामुदायिक रूप से फैलने का सिलसिला अब शुरू हो गया है। मतलब अब पहले से ही कोरोना के हालात देश में काफ़ी ख़राब हैं। रोज़ाना 30,000 से ज़्यादा नए मामले सामने आ रहे हैं और अब आगे ज़्यादा और हालात बिगड़ेंगे, जो देश के लिए किसी भी लिहाज से अच्छी स्थिति नहीं होगी। IMA hospital board of India के अध्यक्ष doctor VK Monga ने समाचार एजेंसी ANI से बात करते हुए कहा कि community ट्रांसमिशन में संक्रमित शख्स को पता नहीं चलता है कि उसे virus कहां से मिला और कैसे वह संक्रमित हो गया। ऐसी स्थिति में virus का सोर्स ढूंढना मुश्किल हो जाता है, जो चिंता बढ़ाने का विषय है। corona virus अब देश के ग्रामीण क्षेत्रों में फैल रहा है। इससे पता चलता है कि देश में कोरोना का community spread शुरू हो गया है। ऐसी स्थिति को नियंत्रित करना बहुत मुश्किल होगा। delhi में इसे नियंत्रित कर रहे हैं, लेकिन महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश, गोवा के अंदरूनी इलाकों का क्या होगा, जहां पर नए हॉटस्पॉट बन सकते हैं। उन्होंने कहा कि राज्य सरकारों को पूरी सावधानी बरतनी चाहिए और स्थिति को नियंत्रित करने के लिए केंद्र सरकार की मदद लेनी चाहिए। यह एक वायरल महामारी है जो तेज़ी से फैलती है। इसको रोकने के लिए दो ही तरीके हैं। पहला, देश की 70% आबादी इस virus से संक्रमित हो जाए और इसके बाद उनके अंदर इससे लड़ने के लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो जाए। वहीं दूसरा तरीका, इसकी वैक्सीन को तैयार कर लिया जाए। IMA का ये दावा ऐसे समय में सामने आया है जब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय लगातार यह दावा कर रहा है कि देश में अभी तक कोरोना का community ट्रांसमिशन शुरू नहीं हुआ है। दूसरी तरफ देश के कई स्वास्थ्य विशेषज्ञ सरकार के इस दावे को चुनौती दे रहे हैं। उनका कहना है कि जब देश के गांवों, कस्बों तक कोरोना का संक्रमण फैल चुका है तो सरकार इस बात को क्यों नहीं मान रही है कि देश में कोरोना का सामुदायिक प्रसार शुरू हो चुका है। दुनिया में कोरोना संक्रमण के कुल मामलों में भारत अब तीसरे पायदान पर पहुंच गया है। भारत से आगे सिर्फ ब्राज़ील और अमेरिका है। इसी बीच दक्षिण भारत के केरल से एक बड़ी खबर सामने आई। केरल के मुख्यमंत्री पी विजयन ने माना कि केरल के कुछ तटीय इलाकों में कोरोना का सामुदायिक प्रसार देखने को मिला है। मुख्यमंत्री ने कहा कि केरल के तटीय इलाके पुंतुरा और पुल्लुविला कोरोना के सामुदायिक प्रसार से प्रभावित हुए हैं।
इस कारण से यहाँ पर संपूर्ण lockdown लगा दिया गया है। उधर भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी कि ICMR ने कहा है कि 18 जुलाई तक देश में corona virus के लिए 1,37,91,869 नमूनों पर परीक्षण किया जा चुका है। इनमें से 3.5 लाख से ज़्यादा नमूनों का शनिवार को ही परीक्षण किया गया। ICMR नियमित रूप से परीक्षण को तेजी से बढ़ा रहा है। वर्तमान में 885 सरकारी प्रयोगशालाओं में और 368 निजी प्रयोगशालाओं में corona का virus का परीक्षण किया जा रहा है। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटों में corona virus के 38,902 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 543 लोगों की मौत हुई है। देश में corona virus के कुल मामलों की संख्या बढ़कर 10,77,618 पर पहुंच गई है। इसमें से 3,73,379 सक्रिय मामले हैं, जबकि 6,77,423 लोग स्वस्थ हो चुके हैं। देश में अब तक कुल 26,816 लोगों की जान जा चुकी है। इन सब के बाद सवाल उठता है कि IMA के इस दावे के बाद क्या केंद्र सरकार कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाएगी? तो वहीं इन सब से यह साफ हो गया है कि अब corona को हराने के लिए राज्य सरकारों को आरोप प्रत्यारोप का खेल छोड़कर केंद्र सरकार के साथ एकजुट होकर तेजी से फैल रहे इस virus को नियंत्रित करने के लिए काम करना होगा। तो वहीं सवाल यह भी है कि क्या देश के सभी राज्य corona के सामुदायिक प्रसार से लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं? साथ ही सवाल अभी यह भी है कि आखिर क्या देश में corona का सामुदायिक प्रसार शुरू हो गया है, और अगर ऐसा है तो केंद्र सरकार ने इस पर अभी तक कोई बयान क्यों नहीं जारी किया? और उससे भी ज़रूरी ये है कि अभी तक सरकार ने देश के लोगों को इससे वाकिफ़ क्यों नहीं कराया? इस संबंध में अभी तक कोई कड़ा कदम क्यों नहीं उठाया गया? और अगर देश में corona का सामुदायिक प्रसार नहीं शुरू हुआ है तो क्या IMA गलत दावा कर रहा है, या फिर केंद्र सरकार corona के सामुदायिक प्रसार को छुपाने की कोशिश कर रही है? आखिर इन सब के पीछे क्या सच है और कौन सही दावा पेश कर रहा है, यह फिलहाल अभी कहना मुश्किल है। लेकिन अभी स्थिति आश्चर्यजनक जरूर बनी हुई है। Media Darbar आपसे खतरनाक महामारी के दौर में अपने आप को और अपने परिवार को सुरक्षित रखने की प्रार्थना करता है, और साथ ही अगर बहुत ज़रूरी ना हो तो अपने घर से बाहर ना निकलें और समय समय पर अपने हाथों को साबुन या सैनिटाइज़र से साफ करते रहें। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की ताज़ा खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए Media Darbar के साथ। धन्यवाद।